हालो फ्रेंज्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में डिसकस करेंगे न्यू बेटर्ड लोज टेस्ट सभी बेंक के लिए और यह लिए इस इंपोरेंट रहेगा इसमें मैं आपको कुछ बेसिक ट्रिक्स बताओंगा किस तरीके से आप close test को accuracy के साथ कम से कम time में solve कर सकते हैं तो चलिए शुवात करते हैं देखते हैं इस close test को लेकिर आगे बढ़ने से पहले यहाँ इस adda 247 की test series के बारे मैं आपको बताना चाहूँगा यह आप इसको join करना चाहते हैं तो इसका request आप मुझे mail पर भी कर सकते हैं और discussion group में भी कर सकते हैं तो वहाँ पर मैं इसका link आपको भीजूँगा और वहाँ से इसको इन adda 247 की किसी भी test series को आप discounted price पर ले सकते हैं और join कर सकते हैं देखी यह है एक close test और इसमें 10 question है आप देख सकते हैं एक नए pattern का यह close test है और सभी banking exams का almost यह integral part है close test ठीक है bank clerk का और bank PO का सभी exams में यह पूछा जाता है normally यह 5 number का होता है 5 marks का होता है लेकिन कभी कभी 10 marks का भी close test पूछा जाता है तो इसको किस तरीके से करना है यह मैं आपको बताऊंगा देखे close test को कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि आपने 3 या 4 line पड़ी या शुरू की एक line पड़ी और आपने इस flour को देखा और उसको भरना शुरू कर दिया क्योंकि उससे close test का close test का theme क्या है या close test की tone क्या है यह हमें पता नहीं पड़ता है close test की theme basically होती है किस topic पर वो close test बात कर रहा है और tone होती है कि close test का actually close test positive है या negative है close test किसी चीज़ को criticize कर रहा है किसी चीज़ को admire कर रहा है वो होती है close test की tone तो theme और tone पता करने के लिए आपको कम से कम 50% close test पूरा पढ़ना चाहिए ठीक है without looking at the options उसके बाद close test को आपको try करना चाहिए यह से यहां से हम पढ़ते है agriculture has always been celebrated as the primary sector in India thanks to the green revolution India is now production India agriculture has been तो इस paragraph में किस की बात हो रही है agriculture की बात हो रही है इंडिया का जो primary sector है agriculture उसकी बात हो रही है production को किस तरीके से बढ़ा सकते है यह इसमें बात हो रही है अब देखे यहां पर कुछ words देखिया यहां पर एक word दिया है self addressed एक word दिया है growing and using तो इससे यह पता पढ़ता है कि इसका जो tone है यह positive tone है इसमें हम agriculture में क्या technological advancement हो रहे हैं और किस तरीके से primary sector में इंडिया grow कर रहा है उसकी इसमें बात हो रही है इसमें किसी भी चीज को criticize नहीं किया जा रहा है तो इसलिए इसका जो tone है वो positive tone है ठीक है और इसकी theme क्या है इसकी theme जो है वो agriculture in India है तो यहां पर देखे क्या बोला जा रहा है कि agriculture has always been celebrated as the primary sector in India एकनोमी में तीन सेक्टर होते है primary sector, secondary sector और एक tertiary sector primary sector में हम किसी भी चीज को produce करते हैं secondary sector में हम उस चीज को process करते हैं और tertiary sector में हम उस चीज को deliver करते हैं तो इस तरीके से ये तीन major sectors में एकनोमी को बाटा जाता है primary sector, secondary sector और tertiary sector तो agriculture में हम produce करते हैं grains को हम produce करते हैं इसको हम primary sector में रखते हैं तो agriculture has always been celebrated as the primary sector in India thanks to the green revolution देखें यहां पर हम क्या बोल रहे हैं हैं यहां पर हम बोल रहे हैं कि thanks to the green revolution जो हरित करांती आई थी जो green revolution आया था उसको हम thanks दे रहे हैं उसको हम thanks इसलिए नहीं हैं कि यहां पर green revolution की वज़े से कुछ अच्छा हुआ है thanks to the green revolution India is now तो यहां पर India is now के बाद जो word आयागा वो कैसा होगा negative होगा या positive होगा definitely positive word होगा तो कि यहां पर हम बोल रहे हैं green revolution की वज़े से इंडिया में एक बड़ा change आया है thanks to the green revolution India is now अब यहां पर जो word आपको दिया है देखें यह नए पिटल का close test है यदि आपको लगता है कि यह जो word दिया है examiner ने आपको यह यहां पर perfect fit है तो आपका answer क्या होगा फरस्ट के लिए आपका answer होगा no change या no correction required ठीक है लेकिन इसको यदि change करने की जरूवत है तो फिर आपको नीचे का जो option है जो चार option है उसमें से एक option यहां पर आपको फिल करना पड़ेगा तो green revolution की वज़े से क्या हुआ है green revolution की वज़े से India इनडिया independent होगा डिपेंटन नहीं होगा या किसी बर rely नहीं करेगा वो तो independent के लिए यह word है वो क्या है वो है self sufficient in food यहां पर देखिए एक word को भी check कर रहे है और proposition को भी check कर रहे है तो यहां पर जैसे उपर देखा है self addressed for तो self-sufficient कोई विक्ति होता है self-sufficient का मतलब है कि वो independent है अपने पेरों पर खड़ा है तो वह किसी particular sector या किसी particular field में self-sufficient होता है तो यहां पर हम self-sufficient in food production यहां पर यह सही आंसर होगा ठीक है अब देखे प्रोडेक्शन वर्ड भी यहां पर जो प्रोडेक्शन वर्ड दिया है यह जो प्रोडेक्शन वर्ड दिया यह भी food के साथ यहां पर match कर जाएगा तो India is now self-sufficient in food production इस तरीके से इसको आपको करना है ठीक है इसके बगल वाले जो words होते हैं जो filler यहां पर होता है इसके बगल में proposition कौन सा जाएगा ठीक है वो आपको देखना है मतलब यह जो option है य नाओ यहा पर एक keyword है now और यहां पर एक keyword है self-addressed तो green revolution की वज़े से हमbenchcheen पहले हुआ है और अब हम बोलना है इंडिया is now तो green revolution की वजे से इंडिया पर क्या पर फरक पलेगा डिटी रिव तो इसकी वज़े से इंडिया क्या हो गया है, self-sufficient हो गया है food collection में, ठीक है, तो इसका right-hand wall of world और आपका left-hand wall of world आपको देखना है और उससे connect करके फिर आपको common sense apply करना है, second हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, Indian agriculture has been growing and using technology, technologically as well, अब देखिए, यहाँ पर देखिए, मैं बताता हूँ आपको किस तरीके से सो करना है, Indian agriculture has been growing, has been के साथ growing आएगा and using, अब देखिए, using के बाद क्या word आएगा, I am using, यदि आप एक sentence बोलते हैं, I am using, using, तो using के बाद, normally आप कौन सा word लगाएंगे, कौन सा part of speech लगाएंगे, आप noun लगाएंगे, I am using a computer, I am using a pen, I am using a book, ठीक है, तो using के बाद, यहाँ पर जो requirement है, वो किस चीज़ की requirement है, noun की requirement है, ठीक है, तो अब हम देखते, option, Indian agriculture has been growing and using, देखिए, यहाँ पर technologically दिया है, जो कि एक adverb है, गलत होगा यह, तो यहाँ पर replacement की ज़रूबत है, और यहाँ पर आप बोलेंगे, Indian agriculture has been making technological advancement, तो technological advancement में, advancement noun है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर, आपको noun चाहिए, Indian agriculture has been making, has been making what, has been making technological advancement, ठीक है, as well, मतलब इंडिया में technological advancement भी agriculture की field में होते रहे है, Indian agriculture has been, has been के बाद ING form आएगा, तो ING form लगा है making, और making what, making advancement, advancement, advancement क्या है, यहाँ पर noun है, advancement को modify, कौन सा word कर रहा है, technological, तो technological क्या हुआ, adjective है, advancement क्या है, advancement is a noun, technological is a adjective, making is a verb, ठीक है, तो यहाँ पर आपका सही answer होगा, making technological advancement, यह close test जो है, यह simple close test है, इसमें कुछ भी कठे नहीं है, Indian agriculture has been making technological advancement as well, as well मतलब, as well आता है, also के लिए, तो Indian agriculture has been making technological advancement as well, ठीक है, तो यह होगा आपका second, अब हम आगे पढ़ते हैं, और option number 3 देखते हैं, क्या इसमें पूछा जा रहा है, यहाँ पर हम यह बोल रहे हैं कि Indian agriculture ग्रो कर रहा है, और positive तरीके से ग्रो कर रहा है, लेकिन यहाँ पर देखे, के contrast create किया जा रहा है, आज सफर फीशिल एनलेसिस अब दा अबब पॉइंट्स वो टैंट बन टू से एस, यदि यदि उपर जो पॉइंट्स दिये हैं, उसका एक सफर फीशिल एनलेसिस किया जाए, तो कोई भी व्यक्ति टैंट हो जाएगा, कोई भी व्यक्ति ये कहने पर मजबूर हो जाएगा, कि इंडियन एग्रिकल्चर इस ग्रोइंग क्वाइट गूड, ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक कीवर्ड दिया है, बट, बट के थुरू यहाँ पर एक contrast create किये जा रहा है, तो तीसरे में हम देख लिए आगे बढ़ेंगे और इसमें हम बोलेंगे, but the truth is far from it, देखें इस फ्रेज में क्या बोल ला है, कि सचाई जो है, वो इस से दूर है, यानि यहाँ पर हम एक contrast create कर रहा हैं इस phrase के द्वारा, कि सचाई जो है, वो इस चीज से दूर है, कि इंडिया म से दूर है, ठीक है, तो यह जो phrase है, यहाँ पर एक perfect fit है, but the truth is far from it, the reality is, देखें यहाँ पर भी आगे एक word दिया है, the reality is, ठीक है, तो real और true, सेम चीजा होती है, तो इसलिए यहाँ पर आगे extend किया गया है, the reality is that Indian farmers have to face extreme poverty and financial crisis, reality यह है, कि भारत के जो किसान है, Indian farmers जो है, they have to face extreme poverty, उनको बहुत गरीबी जहिलनी परती है, financial crisis जहिलनी परती है, which is, अब देखें, यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, which is, बतलब यह जो fact है, कि extreme poverty और financial crisis, ठीक है, इसका result क्या है, इसका result यह है, suicide कर लेते हैं, किसान जो है, वो suicide कर लेते हैं, अब यहाँ पर आपको क्या word चाहिए, which is, दिया है, यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको एक continuous tense में एक word चाहिए, तो which is suicide, suicide कौन लोग करता है, किसान करते हैं, किसान के लिए pronoun क्या है, damn है, तो यहाँ पर हम बोलेंगे, और ing form का word चाहिए, क्योंकि is लगा हुआ है, तो यहाँ पर आप बोलेंगे, which is driving them to suicide, ठीक है, यहाँ पर आप simple tense में भी बोल सकते हैं, which drives them, ठीक है, which drives them to suicide, ऐसे भी आ बोल सकते हैं, लेकिन ऐसा कोई option इसमें नहीं है, present continuous tense का ही एक option है, तो which is driving them to suicide, तो यहाँ पर आपका अंसर क्या होगा, आपका अंसर होगा, यहाँ पर first, which is driving them, बतलब जो उनको खीच रहा है, suicide करने के लिए, जो उनको मजबूर कर रहा है, suicide करने के लिए, मजबूर कौन स crisis, what are the grave adversities that drive the farmers to commit society, यहाँ पर भी यदि आप आगे बढ़े हैं, तो यहाँ पर भी एक वर्ड आया है, drive, ठीक है, what are the grave adversities, grave means very serious, adversity मतलब बिपक्ति या misfortune, तो adversities क्या है, adversities noun है, grave क्या है, grave एक adjective है, बिपक्ति जो है, वो कैसी बिपक्ति है, simple बिपक्ति नहीं है, they are the serious adversities, they are the grave adversities, ठीक है, तो grave क्या हुआ, यहाँ पर एक adjective हुआ, adversities क्या हुआ, यहाँ पर noun हुआ, तो इस तरीके से analysis आप करा करो, जब आप पढ़ा करो, कोई भी paragraph आप पढ़ रहे हैं, हिंदू का article पढ़ साथ हम commit word लगाते हैं, हम do word नहीं लगाते हैं, इसको भी आप ध्यान रखिए, ठीक है, तो ऐसी कौन सी मुसीबत आ जाती है, ऐसी कौन सी grave adversities होती है, जो farmers को society commit करने पर मजवूर करती है, at a time when the Indian economy is to take on the word, यहाँ पर एक word दिया है, to take on the word, take on the word होता, take on का मतलब होता है, कि तो यहाँ पर सामना करने से related एक word आपको चाहिए, thought of elevating up, इसमें देखते हैं क्या आएगा, Indian agriculture is, at a time when the Indian economy is, तो इसके साथ आपको यहाँ पर, यहाँ पर आपको चाहिए, thought of, imagined of, supposed to be gearing up, क्या होगा, इसमें आप्शन, इसमें आपसा, आपको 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 चाहिए, thought of, imagined आपसर होगा, C, at a time, at a time when the Indian economy is supposed to be gearing up, supposed to be gearing up, to take on the world, gear up पतब तयार होना, तयार होना, किसके लिए तयार हो रहा है, Indian agriculture, पुरे संसार का, पुरे world का सामना करने के लिए, at a time when India is supposed to be gearing up, to take on the world, ठीक है, इसके वाद हम पढ़ते हैं, आगे, सिक्स में देखते हैं, Indian agriculture is, Indian agriculture is dominantly about the nature, डॉमिनेंटली अबाउट दे नीचर देखिए ये हम सभी लोगों को पता है कि इंडियन एग्रिकल्चर जो है वो मौनसून औरियन्किर है वो मौनसून पर डिपेंड रहता है ठीक है मानसून अच्छा हुआ तो फसल अच्छी होगी मानसून खराब हुआ तो फसल खराब हो जाएगी तो यहां पर हम बोल सकते हैं इंडियन एग्रिकल्चर इस प्री डॉमिनेंटली डिपेंडेंट ओन डॉमिनेंटली अबाउट नहीं बोलेंगे इंडियन एग्रिकल्चर इस मुख्य रूप से predominantly मतलब मुख्य रूट से predominantly dependent on predominantly dependent on nature नेचर पर निर्भर है irrigation facilities that are currently available do not cover the entire cultivable land irrigation facilities जो available है जो सचाई विवस्थाएं available है government की तरब से वो पूरे cultivable land है cultivable land मतलब arrayable land जिस land पर आप cultivation कर सकते हैं जो बेरन नहीं है जो arrayable land है that are currently available do not cover the entire cultivable land if the farmers are at the for timely water for their crops यहाँ पर क्या आएगा if the Indian farmers are at the देखे एक phrase होता है एक idiomatic expression होता है जिसको हम बोलते हैं at the mercy of at the mercy of at the mercy of का मतलब होता है किसी की दया पर निर्फर होना किसी की दया पर निर्फर होना तो if the farmers are at the यहाँ पर एक keyword है at the तो at the के साथ कि बनलब mercy word ही जा सकता है क्योंकि यह phrase होता है if the farmers are तो इसमें आपका answer क्या होगा इसमें answer होगा आपका second if the farmers are at the mercy of at the mercy of monsoon for timely water मतलब Indian farmer जो है इंडिया का जो agriculture है वो monsoon की जो बारिश होती है या monsoon की जो विवस्ता होती है उस पर वो निर्फर रहता है for timely water for their crops क्योंकि बहुत सारे किसान ऐसे हैं बहुत सारी जगे ऐसी हैं जहां पर सचाई वे वस्ताई नहीं है और monsoon का जो पानी होता है उससे जो सचाई होती है उसी पर वो निर्फर होते है if the farmers are at the mercy of monsoons for timely water for their crops they are at the mercy of the government for बिल्कुल सही है ये they are at the mercy of the government for alternative irrigation facility ठीक है यदि किसी किस्तान को monsoon का पानी नहीं मिलता है तो सचाई के लिए government के द्वारा जो प्रवाइड़ की जारी है जो विवस्ता है उस पर भो निर्बर होगा तो they are at the mercy of the government for alternative irrigation facility alternative का मतलब होता है optional ठीक है और यहां पर जो option में दीए alternating alternating की spelling ये गलत हो गई है कोई बात नहीं alternating alternation irrigation लेकिए यहां पर alternating का मतलब क्या होता है alternating का मतलब होता है बार बार बदलना जैसे AC current के बारे आपने सुना होगा जिसको हम बुलते alternating current ठीक है तो alternate का मतलब होता है पहले A फिर B फिर A फिर B फिर A फिर B इस तरीके से बदलना किसी चीज़ का लेकिन यहां पर आपको alternating word नहीं चाहिए यहां पर आपको word क्या चाहिए alternative क्योंकि बांसून की यदि फैसिलिटी नहीं मिल पा रही है तो obviously the farmers are dependent on the alternative irrigation facility provided by the government यहां पर the correct word is alternative irrigation facility तो आपका आंसर जो होगा question number 8 का वो होगा no change because the change given is because the option given is already correct so you don't have to make any changes here तो alternating आप नहीं बोलेंगे आप बोलेंगे alternative irrigation facility that is already correct any failure of nature directly affect the nature का कोई भी failure किस चीज़ को affect करता है directly failure the directly failure the यहां पर हम देखते हैं directly affect the right of the farmers fortune of the farmers decision of the farmers nature of the farmers ठीक है तो any failure of nature यदि nature fail होता है यदि monsoon सही नहीं आता है तो उसकी जो फसल है वो खराब हो जाती है और उससे आगे का उसका जो उसका जो financial status है या financial जो उसकी position पूरी तरीके से बिगड़ जाती है कोई उसकी income नहीं आती है ठीक है तो यहां पर जो correct word होगा वो होगा fortunes of the farmers कोई उसके पास पैसा नहीं आ पाता है तो fortunes of the farmers यहां पर सही होगा Secondly, Indian agriculture is largely an unorganized sector इंडिया का जो अगरी कल्चर है वो पूरी तरीके से unorganized है ठीक है अनगराइस सेक्टर there is no there is no what इसमें इंटिलेक्शुल कल्टिवेशन thoughtful cultivation true approach systematic planning in cultivation तो यहां पर जो सबसे appropriate word है वो है दे कि intellectual cultivation जैसा कोई word नहीं होता thoughtful cultivation यह कोई philosophy नहीं है true approach नहीं होता systematic planning in cultivation आप बोल सकते हैं चुकि जो agriculture जो sector वो unorganized है इसलिए उसमें कोई cultivation तो यहां पर आप यह बोल सकते हैं ठीक है तो यहां पर answer होगा आपका D तो इस तरीके से इस close test में मैंने 10 option को fill करके आपको बताया है और hopefully यह काफी useful रहेगा आपके लिए bank PO और bankler के exam में इस तरह के close test पूछे जाते हैं तो आपको common sense और logic को apply करना है, theme को पकरना है, tone को पकरना है जो option होता है उसके right hand side वाला word और left hand side वाले word को connect करके उन options को देखना है उसके बाद options को आपको करना है तो ऐसे आप करेंगे तो आसानी से accuracy के साथ किसी भी close test को आप कर पाएंगे कोई भी feedback इस video class के regarding आप देना चाहते हैं तो इन numbers पर और इन email ID पर आप दे सकते हैं तो इस video class में इतना ही, अब मैं आप से बिलूँगा next video class में, thank you